हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। मैं Vijay जड़िया और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel trade on level. आज के video में हम देखेंगे कि किस तरह हम Alice blue के api की मदद से Excel के अंदर डेटा फेच कर सकते हैं, चाहे वह ओपन हाई लो क्लोज का डेटा हो या फिर Candlestick का डेटा हो। प्रीवियस कई video में मैंने आपको बताया है कि किस तरह आप किसी भी ब्रोकर के api की मदद से Excel के अंदर live data फेच कर सकते हैं, Candlestick data फेच कर सकते हैं और इजीली ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं। और प्रीवियस वीडियोज़ में मैंने इन सब वर्क को करने के लिए एंजल की api को यूज़ किया था और उन वीडियोज़ में मैंने सभी बातें पूरी डिटेल में बताई है और आपसे यह भी बताया था कि यह सिस्टम लगभग सभी ब्रोकर का सेम ही होता है और आप चाहे एंजल की api को यूज़ करिए, Alice blue की api को यूज़ करिए, ज़ीरोधा की api को यूज़ करिए, फायर्स की api को यूज़ करिए, आप किसी भी api को यूज़ करेंगे तो लगभग Candlestick data फेच करने का तरीका, live data फेच करने का तरीका और ऑर्डर प्लेस करने का तरीका लगभग सिमिलर ही होता है। और वह एंजल की फाइल मैंने आप सभी के साथ अपने Telegram channel में शेयर भी की थी। और आज के video में मैं Alice blue के api की मदद से जो python फाइल बनाऊंगा वह भी मैं आपसे Telegram channel में शेयर कर दूंगा। तो अगर आप इस video को देखेंगे और अगर प्रीवियस वीडियोस को देखेंगे तो आप किसी भी ब्रोकर के api की मदद से इजीली Excel में डेटा फेच कर सकेंगे, ऑर्डर प्लेस कर सकेंगे और Candlestick data भी फेच कर सकेंगे। जो python फाइल है उसको मैंने ऑलरेडी विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन करके रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमने एंजल की Login आईडी डाली थी, यहाँ पर हमने अपने वर्कबुक को सेलेक्ट किया था, यहाँ पर हमारे वर्कबुक के डिफरेंट सीट को सेलेक्ट किया था और यहाँ पर हमने हमारे टाइम की सेटिंग करी थी, जिस टाइम का Candlestick data हमें Excel में फेच करना है। उसके बाद Excel के अंदर जो हमने पासवर्ड सेट किया है, api की सेट की है, सीक्रेट की सेट की है, जो हमने हमारे Excel के क्रेडेंशियल सीट के अंदर यहाँ पर सेट करके रखी थी, उसी को हमने python में फेच किया है। उसके बाद में यहाँ पर हमने एंजल में Login किया है, यहाँ से हम ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। ये एलटीबी का फॉर्मूला है और ये Candlestick data फेच करने का फॉर्मूला है। उसके बाद में यहाँ पर आप एंजल की जो टोकन लिस्ट होती है जिसके अंदर सभी इंस्ट्रूमेंट के टोकन रहते हैं, उसके लिए भी मैंने यहाँ पे एक फॉर्मूला ऐड कर दिया है। और बाद में नीचे मैंने फंक्शन ऐड किया है, किसी भी फंक्शन को आप चाहें तो उस समय रन कर सकते हैं। तो यह फाइल भी मैं आप सभी के साथ में अपने Telegram channel में शेयर कर दूंगा। और यह फिलहाल एंजल की फाइल है। तो आप देख सकते हैं ये फिलहाल यहाँ पे बैंक निफ्टी का सिंबल मैंने सेलेक्ट करके रखा है। तो अगर हमें लाइव मार्केट में बैंक निफ्टी का ओपन हाई लो क्लोज का डेटा चाहिए या फिर Candlestick data चाहिए तो वो हम इजीली इस फाइल की मदद से लाइव मार्केट में फेच कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर इन सभी डेटा को डिलीट करता हूँ और अब अगर हम इस फाइल को रन करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे बैंक निफ्टी का इंट्राडे का ओपन हाई लो क्लोज का डेटा आ चुका है और साथ में Candlestick data भी फैच हो चुका है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये डेटा 22 फरवरी से लेके 4 मार्च तक का है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने प्रीवियस 10 डेज का 15 मिनट के Candlestick data नीचे फैच कर लिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ओल्डेस्ट डेट है वो ऊपर है और जो न्यूएस्ट डेट है वो सबसे नीचे है। तो कुछ व्यूवर्स की क्वेरी आ रही थी कि इस डेटा फ्रेम को पूरी तरह से उल्टा किस तरह करें, जहाँ पे जो लेटेस्ट टाइम होगा वो ऊपर आएगा और जो ओल्डेस्ट टाइम होगा वो सबसे नीचे आएगा। तो उसके लिए आपको सिंपल जहाँ पर हम हमारे Candlestick data को फेच करते हैं उसके पीछे एक स्क्वायर ब्रैकेट लगा के दो बार कॉलम लगाना है और माइनस वन लिखना है। अब अगर हम इसको रन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ओल्डेस्ट डेटा था उसकी जगह अब यहाँ पे लेटेस्ट डेटा आ चुका है और जो ओल्डेस्ट डेटा है वो सबसे पीछे जा चुका है। तो इतने इजी तरीके से आप इस डेटा को पूरी तरह से रिवर्स कर सकते हैं। तो ये सब डेटा एंजल के api की मदद से फैच हो रहा है और यह सब मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियोस में अलग अलग वीडियोस में बहुत ही डिटेल में बताया है। अब हम आज के वीडियो में Alice blue के api को यूज़ करेंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले Alice blue के api documentation को रीड करेंगे। तो हम यहाँ पर सर्च करेंगे Alice blue api documentation और यहाँ पर जो सबसे पहली वाली लिंक है इसमें हमें क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे रेफरेंस लाइब्रेरीज, यहाँ पर लाइब्रेरीज एंड एसडीकेज, इसमें हमें क्लिक करना है। और ये जो पहला ऑप्शन है github.com का, इसमें हमें क्लिक करना है। तो इस पेज में आपको पूरी डिटेल मिलेगी कि किस तरह आपको Alice blue के api को रन करने के लिए लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करना है, किस तरह आप अपना balance, profile, day wise position, holding position सब कुछ चेक कर सकते हैं, किस तरह आप अलग अलग इंस्ट्रूमेंट के टोकन को फैच कर सकते हैं। और Alice blue के api बहुत ही ईजी है और इसके अंदर आप किसी भी सिंबल के डेटा को बहुत ही ईजिली फैच कर सकते हैं और बहुत ही ईजिली उसमें ट्रेड कर सकते हैं। तो Alice blue के api को यूज़ करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक नई फाइल क्रिएट करेंगे, my alice login dot py। अब हम इस डॉक्यूमेंटेशन पेज की मदद से हमारे Alice blue के api की सेटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें इस लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना है। तो हम pip install pya3 इसको यहाँ से कॉपी करेंगे, टर्मिनल में जाएंगे, न्यू टर्मिनल में क्लिक करेंगे, इस फॉर्मूले को यहाँ पे कंट्रोल we करके पेस्ट करेंगे और इंटर करेंगे। जिस समय आप फर्स्ट टाइम रन करेंगे तो ये लाइब्रेरी इंस्टॉल हो जाएगी। मैंने ऑलरेडी इस लाइब्रेरी को इंस्टॉल किया है, इसलिए रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड इस तरह लिखा हुआ आ रहा है। तो इसका मतलब पाई ए थ्री लाइब्रेरी हमारे कंप्यूटर में सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड है।
अब अगर इसके बाद में हम नेक्स्ट फ़ंक्शन को देखेंगे pip no cache dir install upgrade pya three अगर alice blue अपने इस लाइब्रेरी के अंदर कोई अपग्रेड करता है तो आप भी अपने कंप्यूटर के अंदर इस फॉर्मूले की मदद से उसको अपग्रेड कर सकेंगे। तो उसके लिए आपको इस लाइन को कॉपी करना है और हमारे टर्मिनल के अंदर कंट्रोल we कर पेस्ट करना है और इंटर में क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड इसका मतलब जो लाइब्रेरी हमने इंस्टॉल कर रखी है, वो ऑलरेडी अपडेटेड है। अब इसके बाद में इस लाइब्रेरी को यूज़ करने के लिए हमें इस फ़ंक्शन को यूज़ करना है। From pya three import star इसको हम यहाँ से कॉपी करेंगे, हमारी python फ़ाइल में पेस्ट करेंगे। तो इस फ़ंक्शन की मदद से alice blue के api के सभी फ़ंक्शन को हम यूज़ कर सकेंगे। अब इसके बाद में अगर आप देखेंगे तो alice blue के api को यूज़ करने के लिए हमें सिर्फ़ इन दो चीज़ों की ज़रूरत है। पहला आप देख सकते हैं यूज़र आईडी और दूसरा है api की। तो इन दो क्रेडेंशियल की मदद से हम alice blue के api को यूज़ कर सकेंगे। तो हम इस फ़ंक्शन को यहाँ से कॉपी करेंगे और हमारे python फ़ाइल के अंदर पेस्ट करेंगे। और यूज़र नेम की जगह मैं यहाँ पर अपना यूज़र नेम डाल दूँगा और api की की जगह मैंने यहाँ पर अपने api की के वैल्यू डाल दी है। अब इसके बाद में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर नेक्स्ट फ़ंक्शन है alice dot get session I D इस फ़ंक्शन की मदद से आप अपने demat account के अंदर लॉगिन कर सकेंगे। तो इसको हम यहाँ से कॉपी करेंगे और हमारे python फ़ाइल के अंदर कंट्रोल we करे पेस्ट कर देंगे। अब अगर हम इसको रन करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एरर आया है user data none encryption key none API key none तो यह एरर क्यों आई है? तो इसका रीजन है alice blue के अंदर इस तरह की सेटिंग है कि आपको api को यूज़ करने से पहले कहीं ना कहीं पर लॉगिन करना पड़ेगा। चाहे आप वेबसाइट में लॉगिन करिए या फिर आप मोबाइल ऐप में लॉगिन करिए, किसी भी जगह आपको एक बार फ़र्स्ट टाइम दिन में लॉगिन करना पड़ेगा। उसके बाद में अगर आप इस फ़ाइल को रन करेंगे तो किसी भी तरह की एरर नहीं आएगी। और मैंने इसीलिए आज सुबह से एक बार भी इसके अंदर लॉगिन नहीं किया है, जिससे आप समझ सके कि अगर इस तरह की एरर आती है तो उसको किस तरह से सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम इसी फ़ंक्शन को दोबारा रन करेंगे, लेकिन उससे पहले हम एक बार वेबसाइट के अंदर लॉगिन कर लेंगे। तो यहाँ पर हम alice blue login इसको सर्च करेंगे और ये जो पहला ऑप्शन है n dot Alice blue online dot com इसमें क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ पर एक बार इसको लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने alice blue की वेबसाइट में लॉगिन कर लिया है। अब अगर हम फिर से इस फ़ाइल को रन करेंगे तो आप देख सकते हैं स्टेटस ओके आ चुका है और यहाँ पे एक सेशन आईडी जनरेट हो चुकी है। तो alice blue के api को यूज़ करने के लिए आपको एक बार या तो अपने मोबाइल ऐप में लॉगिन करना है या फिर अपने वेबसाइट में लॉगिन करना है। और alice blue के api के अंदर आप api के साथ साथ अपने वेबसाइट को भी यूज़ कर सकते हैं और उसके साथ ही अपने मोबाइल के ऐप को भी यूज़ कर सकते हैं। सभी जगह आप एक साथ लॉगिन कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे किसी भी तरह का एरर नहीं आया और सेशन आईडी जनरेट हो चुकी है। इसका मतलब हमारा फ़ंक्शन ठीक तरह से वर्क कर रहा है। अब हम यहाँ पर दूसरे फ़ंक्शन को चेक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं बैलेंस को देखने के लिए फ़ंक्शन है print alice dot get balance. तो हम इसको यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पेस्ट करेंगे और फिर से इसको रन करेंगे।
तो आप देख सकते हैं जो भी बैलेंस है वो यहाँ पर अपडेट हो रहा है। तो यह Alice blue की api बहुत ही परफेक्टली वर्क कर रही है और इसको यूज़ करने के लिए आपको सिर्फ अपना यूज़र आईडी चाहिए और आपके Alice blue की api की चाहिए। और इस फाइल को आप दिन में फर्स्ट टाइम रन करते हैं, उससे पहले आपको वेबसाइट में Login करना है या फिर मोबाइल ऐप में Login करना है। और एक बार आप Login करते हैं उसके बाद में भले ही आप उसको क्लोज कर लीजिए, अगर आप नेक्स्ट टाइम भी इस फाइल को रन करेंगे तो आप देख सकेंगे किसी भी तरह का एरर नहीं आएगा और ये डेटा इजीली फैच हो रहा है। तो Alice blue ने बहुत ही अच्छा सिस्टम दिया है जिसकी मदद से आप api को बहुत ही इजीली यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन तरह के फंक्शन दिए हुए हैं। पहला फंक्शन है Alice dot get device position, यहाँ पर आप अपनी कैरी फॉरवर्ड पोजीशन को देख सकते हैं। सेकंड फंक्शन है Alice dot get net wise position, इस फंक्शन की मदद से आप अपने इंट्राडे पोजीशन को देख सकेंगे। और उसके बाद नेक्स्ट फंक्शन है Alice dot get holding position, इसकी मदद से आप अपने होल्डिंग को देख सकेंगे। अब इसके बाद में हम आगे देखेंगे कि इंस्ट्रूमेंट के टोकन को किस तरह से फैच करना है। तो उसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे ये फंक्शन बनाए हुए हैं। पहले फंक्शन की मदद से Alice dot get contract master M C X, या इसकी मदद से आप एम सी एक्स के इंस्ट्रूमेंट को फैच कर सकेंगे। फिर जो सेकंड फंक्शन है उसकी मदद से आप एन एफ ओ का डेटा फैच कर सकेंगे। तो हम इन सभी को यहाँ से कंट्रोल सी करके कॉपी करेंगे और हमारे python फाइल में कंट्रोल वी कर पेस्ट कर देंगे, जिससे सभी कॉन्ट्रैक्ट मास्टर हम डाउनलोड कर सकें। अब हम एक बार इस फाइल को रन करेंगे तो आप देख सकते हैं सभी कॉन्ट्रैक्ट मास्टर डाउनलोड हो चुके हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे तो सभी सीएसवी फाइल डाउनलोड हो चुकी है। अगर आप इस सीएसवी फाइल में क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इसके अंदर सभी इंस्ट्रूमेंट के टोकन, इंस्ट्रूमेंट का नाम, उसका सिंबल, सभी कुछ इस सीएसवी फाइल के अंदर इंस्टॉल्ड है। अब इसके बाद में हम नेक्स्ट फंक्शन में जाएंगे कि अगर हमें किसी पार्टिकुलर स्टॉक का या फिर इंडेक्स का इंस्ट्रूमेंट फैच करना है तो वह किस तरह करना है। तो उसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ईजी फंक्शन है Alice dot get instrument by symbol. और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एनएसई की स्क्रिप्ट है, सेकंड में आप देख सकते हैं ये बीएसई की स्क्रिप्ट है, यहाँ पे एमसीएक्स की स्क्रिप्ट है। उसके बाद में निफ्टी फिफ्टी के इंस्ट्रूमेंट को फैच करना हो या फिर निफ्टी बैंक के इंस्ट्रूमेंट को फैच करना हो, इन सब के लिए अलग अलग फंक्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। तो इसी को हम यहाँ से कंट्रोल सी करके कॉपी करेंगे और यहाँ पे कंट्रोल we कर पेस्ट करेंगे। अब अगर हम इसको रन करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे इंस्ट्रूमेंट का एक्सचेंज, टोकन, सिंबल, नेम और एक्सपायरी और लॉट साइज, ये सभी कुछ ऑटोमेटिक फैच हो रहा है। तो इस इजी फंक्शन की मदद से हम किसी भी इंस्ट्रूमेंट का टोकन फैच कर सकते हैं। और हमने यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट नोट को डाउनलोड कर लिया है, तो अब हम इस फंक्शन को एक बार डिसेबल कर देंगे। अब हम इसके बाद नेक्स्ट फंक्शन में देखेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एफ एंड ओ के सिंबल के इंस्ट्रूमेंट को फैच करने के लिए यहाँ पे अलग फंक्शन दिया हुआ है। ये फर्स्ट थ्री फंक्शन है, ये आप देख सकते हैं बैंक निफ्टी के लिए है। तब हम इसके बाद में देखते हैं अगर हमें एलटीपी के डेटा को फैच करना है या फिर Candlestick data को फैच करना है तो उसका फंक्शन कहाँ पे दिया हुआ है। तो अगर हम यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं get current O H L C upper and lower circuit data. तो इस फंक्शन की मदद से आप लाइव मार्केट में एलटीपी डेटा को फेच कर सकते हैं। तो हम अगर इस फंक्शन को यहाँ से कंट्रोल से कॉपी करते हैं और हमारे फाइल में यहाँ पर पेस्ट करते हैं, अब अगर हम इसको रन करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक एरर आई है। इस एरर का रीजन है कि यहाँ पे जो एमसीएक्स का टोकन दिया हुआ है या किसी ऐसी कॉन्ट्रैक्ट का है जो ऑलरेडी एक्सपायर हो चुकी है, तो उसकी जगह हम यहाँ पर एनएससी या फिर बीएससी के किसी सिंबल को फैच करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक और फंक्शन दिया हुआ है जिसकी मदद से रिलायंस का फ्यूचर का सिंबल फैच किया हुआ है। तो हम इस फंक्शन को यहाँ पे कंट्रोल सी करके कॉपी करेंगे, कंट्रोल we करके पेस्ट करेंगे और उसके बाद में इस फंक्शन को यहाँ से हटाकर नीचे पेस्ट कर देंगे और इन सबको डिलीट करके यहाँ पर हम सिंपली लिख देंगे इंस्ट्रूमेंट। यहाँ पर हमने रिलायंस के फ्यूचर का डाटा फेच करने के लिए उसके टोकन को इंस्ट्रूमेंट वेरिएबल में स्टोर कर दिया है और उसके बाद में हम इस फंक्शन की मदद से एलटीपी डेटा को फेच कर रहे हैं। तो अगर हम इस फाइल को रन करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर रिलायंस का डेटा आ चुका है और अगर इस डेटा के अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको वीवैप मिल जाएगा, लास्ट ट्रेड क्वांटिटी मिल जाएगी, लास्ट ट्रेड प्राइस मिल जाएगा, open price, buy rate, buy quantity. यहाँ पे आप सिंबल का नेम देख सकते हैं रिलायंस। उसके बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं टोटल सोयल क्वांटिटी, यहाँ पे आप हाई देख सकते हैं। उसके अलावा yearly high price, yearly low price, उसके अलावा total buy quantity, low, volume, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रेडिंग सिंबल। ये सिंबल आप देख सकते हैं रिलायंस 23 मार्च फ्यूचर, इसका मतलब ये रिलायंस की लेटेस्ट एक्सपायरी का डेटा है। और यहाँ पे आप एक्सपायरी भी देख सकते हैं 29 मार्च 2023। तो ये जो डेटा आया है ये रिलायंस का करंट एक्सपायरी का डेटा है। तो इस सिंपल फंक्शन की मदद से आप किसी भी फ्यूचर का डेटा फैच कर सकते हैं। अब अगर हमें यहाँ पे रिलायंस की जगह एच डी एफ सी का डेटा चाहिए तो यहाँ पर हम लिख देंगे एच डी एफ सी, और अगर हम इस फंक्शन को रन करेंगे तो आप देख सकते हैं ये एच डी एफ सी का डेटा आ चुका है और वह सेम डेटा यहाँ पर अवेलेबल है। इस डेटा के अंदर आपको open, high, low, close, VWAP, volume, ये सभी डिटेल यहाँ मिल जाती है। और इस डेटा से open, high, low, close, volume, VWAP, इन सब के वैल्यू को कैसे लेना है वह मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियोस में बहुत ही डिटेल में बताया है। तो आप उसी तरह इस डेटा में से भी open, high, low, close, volume, VWAP इसकी सेटिंग अपने Excel में कर सकते हैं। अब हम इसके बाद में देखेंगे कि अगर हमें Candlestick data फेच करना है तो हमें कौन से फंक्शन को यूज करना है। तो उसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे गेट हिस्टोरिकल डेटा। तो इस फंक्शन की मदद से आप किसी भी स्टॉक का या फ्यूचर का Candlestick data इजीली फेच कर सकते हैं। तो इस पूरे फंक्शन को हम यहाँ से कंट्रोल से कॉपी करेंगे और यहाँ कंट्रोल वी कर पेस्ट कर लेंगे। अब इसके अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं एलिस की यूजर आईडी और api को हमने ऑलरेडी यूज़ किया है, तो इस फंक्शन को हम यहाँ से डिलीट कर देंगे। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बहुत ही सिंपल फंक्शन यहाँ पे यूज़ किया गया है, जिसके अंदर डेट टाइम लाइब्रेरी को यूज़ किया गया है। और यहाँ पर आप इंटरवल देख सकते हैं, इंटरवल वन मिनट का है और एक सिंगल लाइन की मदद से आप Candlestick data को फैच कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे डे इज इक्वल टू सेवन, इसका मतलब प्रीवियस सेवन डेज के डेटा को यहाँ पे फैच किया गया है। तो अब हम इसको रन करने से पहले इस नीचे वाले फंक्शन को डिसेबल करेंगे। अब अगर हम इसको रन करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक एरर आया है। लाइन नंबर 26 में यह एरर है फ्रॉम डेट टाइम, और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक एरर है date time dot date time has no attribute time delta. Time delta का जो फंक्शन Alice Blue ने यहाँ पर यूज किया है वह फंक्शन फिलहाल अवेलेबल नहीं है, या तो वह चेंज हो चुका है या फिर वो अपग्रेड हो चुका है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करेंगे। यहाँ पर हम डेट टाइम की लाइब्रेरी को इंपोर्ट करेंगे, import date time as D T, और ऊपर वाले फंक्शन को डिलीट करेंगे। और अब हम यहाँ पर लिखेंगे D T dot date time dot now D T dot time delta. अब अगर हम इसको रन करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Candlestick data फैच हो चुका है। तो बहुत ही ईजी फंक्शन की मदद से आप Candlestick data को इजीली फैच कर सकते हैं। अब इसके बाद में अगर हमें ऑर्डर प्लेस करना है तो कौन से फंक्शन को यूज़ करना है, तो यहाँ पे L I S dot place order इस तरह के अलग अलग फंक्शन दिए हुए हैं। और इस फंक्शन के ऊपर अगर आप देखेंगे तो सभी फंक्शन के ऊपर में कुछ डिटेल में लिखा गया है, जिस तरह से यहाँ पे आप देख सकते हैं transaction type buy, order type market, product type delivery. तो इस फंक्शन की मदद से आप मार्केट में बाई ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोडक्ट टाइप डिलीवरी, इसी को यहाँ पर यूज़ किया गया है। उसी तरह अगर आप नेक्स्ट फंक्शन में देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑर्डर टाइप मार्केट और प्रोडक्ट टाइप इंट्राडे, तो उसी को आप देख सकते हैं यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो हम यहाँ पर एक इंट्राडे के ऑर्डर को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम इस फंक्शन को कंट्रोल सी कर कॉपी करेंगे, यहाँ पर कंट्रोल वी कर पेस्ट कर देंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्ट्रूमेंट के अंदर L I S dot get instrument by symbol N S C Infy, इसका मतलब ये ऑर्डर जो प्लेस होगा वह इन्फी में प्लेस होगा। तो अगर हम इसको रन करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑर्डर आईडी जनरेट हुई है। तो इसको अगर हम वेबसाइट में चेक करें तो ऑर्डर के अंदर आप देख सकते हैं इन्फी के अंदर एक क्वांटिटी का ऑर्डर जा चुका है और आज सैटरडे को लगता है यहाँ पे मॉक ट्रेडिंग चल रही है, इसलिए ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंक निफ्टी का डेटा भी अपडेट हो रहा है, फाइनेंशियल सर्विसेज का डेटा भी अपडेट हो रहा है।
आज आप देख सकते हैं सैटरडे का दिन है, फिर भी यह सभी डेटा यहाँ पर अपडेट हो रहा है और हमने जो ऑर्डर प्लेस किया है वो ऑर्डर भी यहाँ पे एग्जीक्यूट हो चुका है। हमने इन्फी का एक क्वांटिटी का ऑर्डर प्लेस किया था मार्केट में, तो वो ऑर्डर यहाँ पे एग्जीक्यूट हो चुका है। और एग्जीक्यूटेड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं हमारे ऑर्डर बता रहा है। तो इस बहुत ही सिंपल फंक्शन की मदद से आप alice blue के अंदर ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं। अब इसके बाद में अगर हम नेक्स्ट फंक्शन में देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं websocket से डेटा किस तरह से फेच करना है उसकी पूरी डिटेल यहाँ पर दी हुई है। तो हम इस पूरे फंक्शन को यहाँ से कॉपी करेंगे, कंट्रोल सी करके कंट्रोल वी करके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो इस प्लेस ऑर्डर वाले फंक्शन को हम यहाँ पर कमेंट कर देंगे और इसके अलावा जो पहले हमने कैंडल डेटा को फेच करने का फंक्शन बनाया था उसको भी हम यहाँ पर कमेंट कर देंगे। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक सिंबल को सब्सक्राइब किया गया है जिसका टोकन है 26,000 और यह लिखा हुआ इंडाइसेस, तो यह या तो निफ्टी का डेटा होगा या बैंक निफ्टी का डेटा होगा। तो एक बार हम यहाँ पर इस फाइल को रन करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे डेटा आना स्टार्ट हो चुका है और ये लाइव डेटा है, ये websocket की मदद से आ रहा है, ये लाइव मार्केट में भी इस तरह से अपडेट होता रहेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं 17,692, 17,691, इसका मतलब ये निफ्टी का डेटा है। तो आप देख सकते हैं इस फंक्शन की मदद से आप इजीली लाइव मार्केट में भी websocket की मदद से डेटा फेच कर सकते हैं। तो सभी कुछ बहुत ही डिटेल में बताया गया है। अगर आप alice blue का डॉक्यूमेंटेशन पेज देखेंगे तो उसमें सभी चीज़ें आप बहुत ही डिटेल में देख सकेंगे। और इन्हीं फंक्शन को आप सिंपली कॉपी पेस्ट करके अपने alice blue के demat में इजीली ट्रेड कर सकते हैं और Excel के अंदर live data फेच कर सकते हैं और Excel से ही ट्रेड भी कर सकते हैं। तो इस फाइल को भी मैं अपने Telegram channel में शेयर कर दूंगा। इसके अंदर आप अपने यूजर आईडी और api की को यूज़ करके इन सभी फंक्शन को काम में ले सकेंगे। और डाउनलोड करने के बाद में आपको जिस फंक्शन को यूज़ करना है उसको सेलेक्ट करना है और उसको अनकमेंट करना है। तो इस तरह से आप इस फंक्शन को यूज़ कर सकेंगे। तो उसके लिए आप शॉर्टकट भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो हर एक लाइन के पहले इस हैश और स्पेस को डिलीट करेंगे तो यह फंक्शन कमेंट से अनकमेंट हो जाएगा और बाद में यह पूरी तरह से वर्क करेगा। Telegram channel को ज्वाइन करने की लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो आशा करता हूँ जो जानकारी मैंने आपको इस video में शेयर की है उसकी मदद से आपके ट्रेडिंग में आसानी होगी और alice blue के api की मदद से आप live data को इजीली फेच कर सकेंगे और ऑर्डर को प्लेस कर सकेंगे। और alice blue के अंदर api को एक्टिवेट करना भी बहुत ही ईजी है। अगर आप वेबसाइट में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऑर्डर्स के नीचे ऐप्स का बटन है, यहाँ पे आप क्लिक करिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं api की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ से आपको अपनी api की मिल जाएगी। इस api की को आप अपने python फाइल में यूज़ कर सकेंगे।
और इस api को अगर आपको चेंज करना है तो आप देख सकते हैं रीजनरेट api की, इसमें आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर टिक करके कंफर्म में क्लिक करेंगे तो ये api की भी इजीली चेंज हो जाएगी। तो बहुत ही ईजी फंक्शन दिए हुए हैं जिसकी मदद से आप alice blue के api को बहुत ही इजीली यूज़ कर सकेंगे। और alice blue के अंदर api भी बिल्कुल फ्री है, इसका किसी भी तरह का कोई चार्ज नहीं है। और अगर आपका alice blue के अंदर demat अकाउंट नहीं है और अगर आप alice blue के अंदर demat अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से alice blue के अंदर आप आज ही अपना demat अकाउंट ओपन करवाइए। और अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से alice blue के अंदर demat अकाउंट ओपन कराएंगे तो मैं आपको एक एक्सक्लूसिव Telegram channel के अंदर ऐड कर दूंगा, जिसके अंदर मैं मार्केट से रिलेटेड अपडेट और ट्रेडिंग आइडियाज शेयर करता रहता हूं। उस चैनल का किसी भी तरह का चार्ज नहीं है। वह चैनल स्पेशली उन्हीं clients के लिए है जिनका मेरे पास में demat अकाउंट है। तो अगर आप भी उस चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप अपना demat अकाउंट मेरे अंडर ओपन करवा सकते हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन में क्लिक करिए, जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। क्योंकि आने वाले टाइम में मैं कुछ ऐसी वीडियोस लेकर आने वाला हूं जिसकी मदद से कैंडल्स के डेटा के अंदर किस तरह से इंडिकेटर्स को ऐड करना है, किस तरह से लाइव मार्केट में सिग्नल जनरेट करने हैं और किस तरह से ऑटोमेटिक ऑर्डर प्लेस करने हैं, वह सभी मैं आपको बहुत ही डिटेल में बताऊंगा। और उसके साथ ही Trading View के साइट के अंदर किसी भी स्ट्रेटेजी को किस तरह से बैकटेस्ट करना है उसके भी वीडियोस आने वाले टाइम में मैं अपलोड करने वाला हूं। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दूसरे व्यूवर्स और ट्रेडर्स के साथ भी इस चैनल को शेयर कीजिए, जिससे मुझे भी नए नए वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। और जो जानकारी मैं अपने वीडियोस में दे रहा हूं, आशा करता हूं उसकी मदद से आपकी नॉलेज इंक्रीज हो रही है और उसके साथ ही ट्रेडिंग में भी आपकी हेल्प हो रही है। और मेरे वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और दूसरे ट्रेडर के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you for watching this video. जय माता दी।